Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज का ये लेक्चर आपके चैप्टर नंबर फिफ्थ का सेकेंड लेक्चर होने वाला है। डियर स्टूडेंट्स, प्रीवियस लेक्चर में हमने इस चैप्टर के थ्री इंपॉर्टेंट फार्मूलों का डेरिवेशन किया था। I hope आप लोगों ने प्रीवियस लेक्चर को ज़रूर से ज़रूर देखा होगा। डियर स्टूडेंट्स, ये चैप्टर समाकलन के सिलेबस का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्योंकि इस चैप्टर में जो फार्मूले आप लोग डिराइव करने वाले हैं उन फार्मूलों का हम लोग यूज़ करेंगे आगे चल के चैप्टर्स में। जैसे आपके सिलेबस में एक चैप्टर है समाकलन के अनुप्रयोग, जिसमें आप लोगों को area bounded by curves find करना है, माने वक्रों से घिरे हुए क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात करना। वहाँ पर इन सारे फार्मूलों का बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है और मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स के ये सारे फार्मूले लर्न नहीं हो पाते हैं, जिससे उनका बहुत ही ज़्यादा लॉस होता है। इसलिए डियर स्टूडेंट्स, सभी के सभी फार्मूलों का डेरिवेशन मैं आपको करा रहा हूँ, आप मेरे साथ करिए और उसको लर्न जरूर से ज़रूर कर लीजिएगा। डियर स्टूडेंट्स, आइए आज के इस लेक्चर में इन थ्री बेसिक लेकिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फार्मूलों का हम लोग डेरिवेशन करने वाले हैं। आप देख पा रहे होंगे कि एकदम ऐसे ही फार्मूले का डेरिवेशन आप लोगों ने किया है, बस यहाँ पर रूट नहीं लगा था। इसका भी किया है लेकिन रूट नहीं लगा था, इसका भी किया है लेकिन रूट नहीं लगा था। तो डियर स्टूडेंट्स, आइए यहाँ से हम फर्स्ट वाले से स्टार्ट करते हैं और कहीं ना कहीं जो आप लोगों ने अभी पढ़ा है उसका यूज़ भी होगा। ठीक है, लेक्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फटाफट से। हाँ डियर स्टूडेंट्स, इधर बीच में देख रहा हूँ कि आप लोग थोड़ा सा रेगुलर नहीं हो पा रहे हैं, आपको लेक्चर्स में कोई प्रॉब्लम हो रही है, कोई चीज़ कम समझ में आ रही है, आपकी कोई स्पेशल डिमांड है तो प्लीज़ मेरे साथ शेयर करिए, क्योंकि जब आप मेजॉरिटी में वहाँ पर नहीं आते तो हमारा भी थोड़ा सा मन नहीं लगता है। आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम हो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। ठीक है डियर फ्रेंड्स, आइए हम इसको देखते हैं। पहला वाला, इसका हम लोग सोल्यूशन करते हैं और देखते हैं कि इसका डेरिवेशन डियर स्टूडेंट्स किस तरीके से हम लोग करेंगे। ठीक है, integral of one upon root over x square minus a square. ठीक है, ये है हमारा। आपको याद होगा डियर स्टूडेंट्स, कल कुछ महत्वपूर्ण प्रतिस्थापन मैंने आपको सिखाया था। हमने कहा था कि अगर आपको x square minus a square type का दिखेगा तो x is equal to आप ए सेक थीटा वहां पर पुट करिएगा या ए कॉसेक थीटा पुट करिएगा। तो यहां पर मैं क्या पुट करूंगा, सेक थीटा। देखना ध्यान से, x बराबर ए सेक थीटा रखने पर, समझ चलना आराम से, ऐसा यहां पर हम लोग रखेंगे। रखने के बाद यहां से डियर स्टूडेंट सेक थीटा की वैल्यू निकालिएगा। Sec theta is equal to x upon a मिल जाएगा, सही है। बस यही रहने दीजिए, बाकी अभी जिसकी ज़रूरत पड़ेगी वो सारी वैल्यूज हम लोग फाइंड करते चलेंगे। ठीक है, नाउ अगेन देखिएगा, x is equal to dear students क्या हो गया है, ए सेक थीटा हो गया है। अब चूंकि आप प्रतिस्थापन अर्थात सब्स्टिट्यूशन कर रहे हो तो इसको आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो dx is equal to a sec theta का डिफ्रेंशिएशन सेक थीटा होगा, इनटू में tan थीटा होगा और डियर स्टूडेंट्स कितना डी थीटा लिखा जाएगा। इतनी बातें समझ में आ गई। अब ये जो कुछ भी हमने किया है ये सारी वैल्यूज़ ला करके हम लोग यहाँ पर पुट करते हैं। लाइए पुट करिए, यहाँ लिखेंगे हम लोग नाउ, देखना dear students, one upon under root x square minus a square d x equal हो जाएगा। जो हमारा डी एक्स है उसकी वैल्यू ये आई है कितनी, ए सेक थीटा इंटू में टेन थीटा और डी थीटा। आराम समझिएगा, अपान में डियर स्टूडेंट जहाँ x है वहाँ क्या रखना है, ए सेक थीटा, तो यहाँ हो जाएगा हमारा a square sec square theta और माइनस में ए स्क्वायर। ठीक है, इस तरीके से हमने क्या किया, यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन मेथड को अप्लाई कर दिया, सब्स्टिट्यूट कर दिया सारी की सारी वैल्यूज़ को। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे, आराम समझिएगा। अब आपको यहाँ से मिलेगा dear students one upon root over x square minus a square d x equal हो जाएगा हमारा यहाँ पर कितना, सेक थीटा हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स, इंटू में ए तो रहेगा ही, इंटू में टेन थीटा होगा और डी थीटा होगा पूरे के अपान में डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आप देखो ए कॉमन हो जाएगा, ए का होगा कॉमन, तो ए स्क्वायर कॉमन होके बाहर ए बचेगा, अंदर आपके पास बचेगा डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर कितना, सेक स्क्वायर थीटा माइनस में वन और हो जाएगा डी थीटा। क्लियर हो रही है बातें, समझते चलिएगा। यहाँ आपको मिलेगा ए सेक थीटा इंटू में टेन थीटा डी थीटा और पूरे के अपान में a into sec square theta minus one tan square theta होता है, तो यहाँ पे टेन थीटा आ जाएगा। अब ये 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 सब डियर स्टूडेंट्स क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया। ठीक है, अब आपके पास बचा कितना, यहाँ पे बचा केवल और केवल सेक थीटा और डी थीटा। क्लियर है बातें। अब डियर स्टूडेंट्स सेक थीटा का समाकलन आपको पढ़ाया गया है। सेक थीटा का समाकलन होता है log mod of sec theta और प्लस में होता है टेन थीटा और प्लस में डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अब देखो सेक थीटा की वैल्यू तो पता है लेकिन टेन थीटा की वैल्यू हमें नहीं पता है, तो वो सारी वैल्यूज निकाल करके यहाँ पर रखी जाएंगी। देखो कैसे, यहाँ लिखेंगे log mod of sec theta मतलब एक्स अपान ए, देखो यहाँ से फाइंड किए हो, और जहाँ टेन थीटा अंडर रूट में इसको डियर स्टूडेंट्स हम लोग क्या लिख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, इसको हम लोग लिख सकते हैं dear students sec square theta minus में वन प्लस में सी। ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें जो है सेक की वैल्यू ही पता है और उसी का वैल्यू ला करके यहाँ पे हमें पुट करना होगा। तो हो जाएगा log mod of x upon a plus यहाँ डियर स्टूडेंट जब रखोगे तो हो जाएगा under root x square minus a square upon में ए हो जाएगा, ठीक है, प्लस में सी हो जाएगा। अब इसको ऊपर वाले को एक साथ मिला लीजिए और समझने का प्रयास करिए क्या आपको मिल रहा है। दिस इज इक्वल टू आपको मिलेगा डियर स्टूडेंट्स यहाँ पे log mod of x plus root over x square minus a square upon में ए प्लस में सी। फिर सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा log mod of x plus under root x square minus a square minus में लॉग ए प्लस सी। अब इस पूरे को बच्चों कांस्टेंट मान लिया जाता है और हमें यहाँ पे फाइनली मिल जाता है कितना, log mod of x plus under root x square minus a square plus में सी, और यही आपको इसका क्या मिल जाएगा आंसर, जो कि ऑलरेडी हमने लिख रखा था कि one upon root over x square minus a square का जो समाकलन होगा वो log mod of x plus under root x square minus a square की क्या होता है, इक्वल होता है। समझ में आ गई बातें। बहुत ही इंपॉर्टेंट सा डेरिवेशन था, ये डेरिवेशन भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है, सो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फटाफट से एक बार समझ लीजिए और इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, देन हम इसको फिफ्थ पार्ट इसका सॉल्व करते हैं। कल वैसे थोड़ा सा फिफ्थ पार्ट के बारे में हमने डिस्कस भी किया था, लेकिन आज फिर से इसको मैं ज़रूर से ज़रूर आप लोगों को सॉल्व कराऊंगा। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ कुछ फार्मूले आपको जो मिलेंगे ना, जो ड्राइव करा रहे हैं आपको फार्मूले, सब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर को खूब ध्यान से समझिएगा और अगर आपको कहीं पर भी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे साथ शेयर ज़रूर से ज़रूर करिएगा। और अगर आपको लेक्चर अच्छे से पसंद आ जाता है डियर स्टूडेंट्स, तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर किया करिए, क्योंकि इस समय हम पहुंच चुके हैं आपने चैप्टर नंबर फिफ्थ और हमारा सिलेबस काफ़ी ठीक ठाक चल रहा है। कई सारे बच्चे अभी स्टार्टिंग में ही फंसे हुए हैं, समय कम बचा हुआ है, आपका एग्जाम आपके टाइम पर होने का चांस है, इसलिए आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए, ठीक है। चलिए फिफ्थ वाला पार्ट देखते हैं और इसको भी हम लोग सॉल्व करते हैं। One upon root over a square minus x square d x, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। यहाँ पर जब कल हमने महत्वपूर्ण प्रतिस्थापन बताया था तो हमने सिखाया था कि अगर a square minus x square दिखेगा तो वहां पर x बराबर a साइन थीटा या कॉस थीटा रखेंगे हम लोग, ठीक है। तो देखो a square minus x square दिख रहा है ना, तो साइन थीटा रखेंगे, तो x बराबर क्या है, ए साइन थीटा, ध्यान देना ए साइन थीटा रखने पर, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। जब ए साइन थीटा आप रखेंगे तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो dx is equal to a cos theta और डी थीटा आ जाएगा। यहां से, यहां से देखिएगा, यहां अगेन देख लीजिएगा, यहां नीचे लिख देता हूं, देखो कैसे आप कहोगे again since x is equal to a sine theta हमने यहां पर लिया है, तो अगर आप यहां से डियर स्टूडेंट साइन थीटा की वैल्यू निकालना चाहो तो sine theta equal to x upon a मिल जाएगा और theta is equal to sine inverse x upon a मिल जाएगा। ये सब आपको समझ आया होगा, ठीक है ना। ये सारी वैल्यूज़ आप लोगों को यहाँ से मिल चुकी हैं। प्रतिस्थापन द्वारा इंटीग्रेशन, प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन यहाँ पर हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। आइए समझिए, अब ये सारी वैल्यू ला करके यहाँ पे रखिए। One upon root over a square minus x square d x बराबर जो डी एक्स है उसका मान कितना रखोगे आप, ए कॉस थीटा और कितना डी थीटा अपान में root over a square minus, देखो एक्स स्क्वायर मतलब a square sine square theta. Clear है बातें ना, सिंप्लीफाई करते चलेंगे। दिस इज इक्वल टू यहाँ मिलेगा a cos theta d theta, बच्चों यहाँ पर ए बाहर आएगा और यहाँ बचेगा root over one minus sine square theta, ठीक है। One minus sine square theta क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा और ये हमारा क्या हो जाएगा, सिंप्लीफाई हो जाएगा, ठीक है ना। सिंप्लीफाई करेंगे, this is equal to integration of a cos theta upon में नीचे भी हो जाएगा ए कॉस थीटा और डी थीटा, पूरा का पूरा कैंसिल हो गया। यहाँ बच्चा बच्चों वन और डी थीटा, वन का समाकलन थीटा होगा और प्लस में सी होगा और थीटा की वैल्यू हमने यहाँ से देखिए निकाला है, थीटा इज इक्वल टू क्या होगा, sine inverse x upon a होगा। ये वैल्यू ला करके रख देंगे हम लोग तो हमें मिल जाएगा sine inverse x upon a plus में सी और यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और ये हमारा सेकेंड वाला रिजल्ट भी इस तरीके से क्या हो जाएगा, प्रूफ हो जाएगा। ये सब जो यहाँ पर डिराइव हम करा रहे हैं ये सब डियर स्टूडेंट्स क्या हैं, फार्मूले हैं, इसको ध्यान रखिएगा एज अ फार्मूला, ठीक है। आपकी बुक में हो सकता है ये एग्जाम्पल के रूप में दिया गया हो, क्वेश्चन के फॉर्म में दिया गया हो, लेकिन ये सभी की सभी चीज़ें जो यहाँ पर हम लिख रहे हैं, ये जो जितने भी फार्मूले हम यहाँ पर डिराइव कर रहे हैं, ये सभी के सभी जो है एज अ फार्मूला हम लोग क्या करेंगे, यूज़ करेंगे, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग लास्ट वाला पार्ट डिराइव करते हैं, इसको हम मिटा ही देते हैं, ठीक है। और अभी सारे फार्मूलों को हम एक बार फिर से एक साथ लिखेंगे तो आपको अच्छे से याद रहेगा, ठीक है। चलिए सिक्स्थ वाला पार्ट देखते हैं और इसको भी हम लोग डियर स्टूडेंट्स क्या करते हैं, प्रूफ करते हैं। क्या है सिक्स्थ वाला पार्ट हमारा, one upon root over x square plus a square d x है, है ना। हमने बताया था प्लस में ए स्क्वायर आएगा तो क्या रखेंगे हम लोग, tan थीटा रखेंगे, ठीक है। tan थीटा जब हम यहाँ पर सब्सटीट्यूट करेंगे तब आसानी से जो है ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व होगा, आसानी से इंटीग्रेट हो जाएगा। तो लिखिए यहाँ पर x is equal to कितना dear students, a tan theta, a tan theta रखने पर, समझते चलना आराम से, जब ये रखेंगे तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d x is equal to a sec square theta और डी थीटा आ जाएगा।
अब आप यहाँ बोलिएगा अगेन सिंस आप यहाँ देखेंगे तो आप x is equal to a tan theta लिख रखे हैं यहाँ पर, तो tan theta की वैल्यू अगर आप निकालोगे डियर स्टूडेंट्स तो यहाँ से आपको x अपान ए मिल जाएगा। अभी इसकी ज़रूरत पड़ेगी, हम लोग ये वैल्यू ले जा करके रखेंगे। नाउ अब ये जो कुछ भी हमने लेट वगैरह किया है ये सारी वैल्यू ला करके यहाँ पर हम पुट करते हैं, तो क्या हो जाएगा one upon root over x square plus a square d x is equal to d x की वैल्यू कितनी आई है, a sec square theta d theta d x की वैल्यू हो गई, अपान में x की जगह पे आपको a tan theta तो हो जाएगा a square tan square theta plus a square. सारी वैल्यूज हमने क्या किया, सिंपली ला करके यहाँ पर पुट कर दिया, ठीक है। अब देखो ये आपको मिलेगा यहाँ पर dear students a sec square theta d theta और नीचे a common, a square common होके बाहर ए बचेगा और अंदर आपके पास रहेगा टेन स्क्वायर थीटा प्लस में वन। ये सब हो गया कैंसिल आउट। ऊपर कितना बचा डियर स्टूडेंट्स, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा आप, ऊपर बचा आपके पास सेक स्क्वायर थीटा, लेकिन नीचे tan square theta plus one sec square theta तो होगा, रूट के बाहर आएगा तो सेक थीटा बचेगा और यहाँ डी थीटा। अब ये चीजें हो गई कैंसिल। अब देखो ये आपका इक्वल हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स किसके, सेक थीटा के और डी थीटा के। समझ में आई बातें। अब अभी अभी आपको सिखाया गया कि सेक थीटा का जो इंटीग्रेशन अर्थात समाकलन होता है वो log mod of sec theta plus में डियर स्टूडेंट्स कितना होता है, tan थीटा होता है, प्लस में हो गया सी। सही है। अब देखो यहां पर आप लिखेंगे लॉग मॉड ऑफ, जहां पे सेक थीटा इसको अंडर रूट वन प्लस या आप कह सकते हैं tan square theta plus one लिखा जा सकता है और प्लस में इसको tan theta. ऐसा क्यों कर रहे हैं सर, क्योंकि हमें tan theta की ही वैल्यू पता है और जो वैल्यू हमें पता है वही वैल्यू ला करके हमें यहाँ पे पुट करना होगा। तो देखिए क्या मिलेगा, log mod of tan theta का मतलब x अपान ए, तो हो गया x square upon a square plus one हो गया, प्लस में यहाँ x अपान ए हो गया, प्लस में c हो गया। सॉल्व करोगे तो log mod of root over यहाँ x square plus a square होगा, रूट होकर के यहाँ अपान में a plus x upon a होगा और प्लस में डियर स्टूडेंट्स कितना हो जाएगा, c हो जाएगा। और ज़्यादा सिंप्लीफाई कर दीजिए इसको, log mod of under root x square plus a square है ना, ठीक है, और प्लस में x है ना, और माइनस में लॉग ए प्लस में c, इस पूरे को c मान लोगे तो आपको मिल जाएगा लॉग मॉड ऑफ x पर x plus under root x square plus a square plus में c, और यही डियर स्टूडेंट्स आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर रिजल्ट हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से हमने इन तीनों फार्मूलों का डेरिवेशन किया। आइए हम लोग एक बार देखते हैं कि कौन-कौन से हैं कि कौन-कौन से फार्मूले का डेरिवेशन डियर स्टूडेंट्स हम लोग कर चुके हैं। अभी तक सिक्स फार्मूलों का हम लोगों ने डेरिवेशन किया। आइए अब थोड़ा सा समझते हैं कि इन फार्मूलों का यूज़ करते हुए क्वेश्चंस किस तरीके से सॉल्व होते हैं, और सारे फार्मूले याद रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस चीज़ को आप लोग बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजिए, बिल्कुल इसको आप लोग ध्यान रखिए। ठीक है, आइए देखते हैं कौन-कौन से फार्मूलों का डेरिवेशन हम लोगों ने किया है। सिक्स फार्मूलों का डेरिवेशन अभी हम लोगों ने किया है और अभी बाकी भी है। ठीक है, सबसे पहला जो हम लोगों ने डेरिवेशन किया था प्रीवियस लेक्चर में वो था integration of one upon x square minus a square d x का। ठीक है, ये हमारा आया था log mod of one upon two a भी सामने रहा होगा dear students, one upon two a log mod of x minus a upon में एक्स प्लस ए। ठीक है, कल ये हम लोगों ने डेरिवेशन किया था, आपको याद होगा। ठीक है, लॉग मॉड ऑफ यहाँ पर वन अपान टू ए भी रहेगा। क्या था dear students, one upon two a log mod of x minus a upon में एक्स प्लस ए प्लस में सी, ये हम लोगों ने किया था। दूसरा डेरिवेशन जो हुआ था हमारा, दूसरा जो हम लोगों ने किया था वो था integration of one upon a square minus x square था। ये था आपका वन अपान टू ए, ठीक है, log mod of a minus x था, यहाँ पर पहले प्लस था बच्चों, ए प्लस एक्स अपान में ए माइनस एक्स प्लस में सी था, आपको याद होगा। वन अपान टू ए दोनों के दोनों में लगा हुआ था, मैं यहाँ पर देख भी पा रहा हूँ। और उसके बाद एक और था आपका बच्चों जो टेन के फॉर्म में था। तीसरा क्या था, one upon x square plus a square, जिसका आया था आपका, जिसका आया था आपका क्या, one upon a tan inverse x upon a plus में सी। ये थ्री फार्मूले प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस किया था, अगर आपको याद हो तो। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, अब इन्हीं तीनों के तीनों पर जब रूट लग गए तो तीन नए फार्मूले हमारे पास बन गए जो कि आज हम लोगों ने डिराइव किया है। देखिए क्या क्या था। अगला हमारा जो चौथे नंबर पे हम लोगों ने डिराइव किया डियर स्टूडेंट्स, वो है हमारा one upon under root x square minus a square d x, जो कि क्या आया है हमारा log mod of x plus under root x square minus a square plus में सी। बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है ना। उसके बाद पांचवें नंबर पे हम लोगों ने जो डिराइव किया है वो हमारा है one upon root over a square minus x square d x, जो कि आया है हमारा sine inverse x upon a plus में सी, ठीक है। उसके बाद फिर एक और फार्मूला जो हम लोगों ने अभी डिराइव किया वो था dear students one upon under root x square plus a square d x, ये हमारा आया है log mod of x plus under root x square plus a square plus में सी था, ठीक है। यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस है, बाकी कोई डिफरेंस यहाँ पर नहीं है। I hope ये जितने भी फार्मूलों का डेरिवेशन हमने आपके साथ किया, आपको समझाया, वो पूरा का पूरा डियर स्टूडेंट्स आप लोगों को समझ में आ चुका होगा। अब हम लोग क्या करेंगे, इन फार्मूलों का यूज़ करते हुए कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, लेकिन अभी हमारे पास कुछ फार्मूले और बचे हुए जिनका हमें डेरिवेशन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। एक तो sec inverse x upon a वाला है डियर स्टूडेंट्स, वो तो डायरेक्टली आपको फार्मूले के रूप में याद हो गया होगा। अब मैं थोड़ा सा और डिस्कस करता हूं कि और कौन-कौन से फार्मूले हैं जो अभी हमें डिराइव करने के लिए यहाँ पर बच रहे हैं, जो हमें डिराइव करने हैं, ठीक है। आइए समझिएगा इसको फटाफट से, सारे फार्मूले एक बार डियर स्टूडेंट्स आप लोग नोट कर लीजिए जिससे आपको समस्या ना हो, ठीक है। इसको मैं यहाँ से इरेज करता हूँ, लेकिन ये सारे फार्मूले जो सिक्स के सिक्स फार्मूले आपको मिले हैं, इन सब को आप लोग एक बार नोट ज़रूर से ज़रूर कर लीजिए, जिससे आगे चल के आपको किसी प्रकार की डियर स्टूडेंट्स कोई समस्या ना हो, ठीक है। अभी अभी जो है और बहुत सारे फार्मूले आप लोगों को मिलेंगे। अभी एक और दिख रहा है हमको, उसका मैं डेरिवेशन यहाँ पर करके दिखाता हूँ। वह dear students integration of one upon x under root x square minus a square d x, ठीक है। ये है हमारा जिसका आएगा one upon a sec inverse x upon a plus में सी। ये सब जितने भी डेरिवेशन यहाँ पर किए जा रहे हैं, याद रखिएगा ये सभी के सभी फार्मूले हैं, सबका हम लोग डायरेक्ट यूज करेंगे क्वेश्चंस को सॉल्व करते समय। इस चीज़ को दिमाग में बैठा लीजिए, ठीक है। कैसे करेंगे, सॉल्व करिएगा, सॉल्यूशन करिएगा आप लोग यहाँ पर। यह है हमारा one upon x under root x square minus a square, ठीक है, और डी एक्स है। तो एक्स बराबर बच्चों यहाँ पर ए सेक थीटा रखा जाएगा, एक्स बराबर ए सेक थीटा रखने पर, ठीक है, रखिएगा और इसको डिफ्रेंशिएट करिएगा। तो d x is equal to a sec theta into tan theta और डी थीटा मिल जाएगा। यहाँ से अगर आप सेक थीटा की वैल्यू निकालना चाहते हैं तो एक्स अपान ए मिल जाएगा, इस चीज़ को हम लोग ध्यान रखेंगे। अब ये सारी वैल्यूज ला करके डियर स्टूडेंट्स हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर पुट करेंगे।
नाउ अब देखिए जब ये सारी वैल्यूज यहाँ पे पुट करेंगे तो वन अपान यक्स होगा root over x square minus a square d x होगा, इक्वल होगा डी एक्स की वैल्यू जो है हो जाएगा dear students a sec theta into में tan थीटा और डी थीटा हो जाएगा, अपान में x का मतलब हमने ए सेक थीटा कहा है, और यहाँ पर अगर आप बात करोगे तो a square sec square theta और माइनस में ए स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है ना। सॉल्व करिएगा, एक ए से ए कैंसिल हो गया, यहाँ पर आपके पास बचा सेक थीटा इंटू में tan थीटा, यहाँ पर बच्चों ए बाहर आएगा, ध्यान देना, तो ए सेक थीटा आएगा और sec square theta minus one tan square, बाहर आके tan थीटा हो जाएगा और यहाँ डी थीटा आएगा। ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया, ये सब कट गया, केवल आपके पास बचा कितना ये भी देख लीजिए, यहाँ बचा वन अपान ए और यहाँ वन बचा और डी थीटा बचा, तो वन अपान ए इसको हम थीटा प्लस सी लिखेंगे, तो थीटा का मतलब sine inverse x upon a हो जाएगा, sorry sec inverse x upon a हो जाएगा, तो होगा sec inverse x upon a plus में सी। ये आपका क्या हो गया, रिजल्ट हो गया, और यही यहाँ पर ला करके आपको दिखाना था। तो ये इंपॉर्टेंट फार्मूला भी आप लोगों को समझ में आ चुका होगा कि किस तरीके से ये हम लोगों ने इसको सॉल्व किया, किस तरीके से इसका हम लोगों ने डेरिवेशन किया, ठीक है। अब आइए कुछ छोटे छोटे क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं कि कैसे इन सारे कंसेप्ट का यूज करते हुए हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। अभी डियर स्टूडेंट्स है क्या कि ये जो फार्मूले हमें मिले हैं, अभी हमें जो क्वेश्चंस मिलेंगे इन फार्मूलों पर डायरेक्ट हमें मिलेंगे, फिर अभी हम लोग पूर्ण वर्ग बना करके परफेक्ट स्क्वायर मेथड वगैरह का यूज़ करते हुए इनका यूज़ करेंगे। देखिए जैसे मान लीजिए आपको क्वेश्चन मिल गया one upon x square minus four d x, ठीक है, पहला क्वेश्चन जो आपको सॉल्व करना है। दूसरा मिल गया one upon x square plus nine, ठीक है, ये दो क्वेश्चन आपको मिल गए, कैसे आप इसको सॉल्व करेंगे। देखिए डियर स्टूडेंट्स, इसको हम लोग जब सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करने का आसान सा तरीका, हमें फार्मूला याद है, लंबी प्रोसेस नहीं करना है। One upon x square minus four d x जो है इसको हम लिखेंगे one upon x square minus two का स्क्वायर। समझ आ रही है बातें? एक्स स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर डी एक्स। अब आप चाहें लॉन्ग प्रोसेस करना चाहें तो इसको आंशिक भिन्न में तोड़ करके उतनी लंबी प्रोसेस करेंगे, लेकिन हमें वो करने की ज़रूरत है नहीं। इसका आंसर हो जाएगा log mod of x minus two upon x plus two plus में सी। क्यों हो जाएगा? आपको पता है चूंकि integration of one upon x square minus a square जो है वो log mod of x minus a upon x plus a plus c के क्या होता है, बराबर होता है, इसलिए ऐसा इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली यहाँ पर लिख सकते हैं, हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं होगी। समझ गए बात को ना? चलो अब इसको देखो, जैसे मान लो आप इसको सॉल्व करना चाह रहे हो, ये वाला पार्ट सॉल्व करना चाह रहे हो, तो क्या होगा, one upon x square plus three का स्क्वायर इसको हम लिख सकते हैं ऐसे डी एक्स, और इसका समाकलन क्या हो जाएगा, one upon a tan inverse x upon a plus में सी। ए की जगह पे कितना लिखा हुआ है, थ्री लिखा हुआ, बस यही आंसर हो गया। कौन सा फार्मूला लगा, अभी जो हम लोगों ने क्या किया, डेराइव किया, वही फार्मूला हम लोगों ने यहाँ पर अप्लाई कर लिया। तो अगर हमें फार्मूला याद है तो फार्मूले पे उठा करके हम लोग वैल्यूज़ को पुट कर देंगे, तो फटाफट से हमारा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, अब इसी क्वेश्चन में डियर स्टूडेंट्स क्या हो सकता है, डियर स्टूडेंट्स इसी क्वेश्चन में रूट लग सकता है, तो और अच्छे से फार्म, मतलब अब देखो जो कुछ भी आप सीख रहे हो ना उसी के अंदर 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 फार्मूले बनते चले जाएंगे, कंसेप्ट बनता चला जाएगा। ठीक है, और हमको उस रूप में उसको कन्वर्ट करना होगा, फिर क्वेश्चंस को क्या करना होगा, सॉल्व। लेकिन उसके पहले बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि सारे फार्मूले आपको लर्न ज़रूर हो जाएं। जैसे मान लो इसी को मैं ऐसे लिख दूं, कैसे, root over x square minus two लिख दूं और हम बोलें इसको सॉल्व करो, ये भी एक क्वेश्चन है। ठीक है, इसको लिख दूं रूट ओवर, ठीक है, एक्स स्क्वायर प्लस थ्री लिख दूं, वन अपान में कर दो तभी तो ना, ये भी फार्मूला होता है लेकिन अभी आगे पढ़ेंगे हम लोग। एक्स स्क्वायर प्लस थ्री लिख दो। अब सोचो, थोड़ा सा सोचना पड़ सकता है यहाँ पर आप लोगों को, लेकिन अगर हम लोग जब अपने माइंड का यूज़ करेंगे थोड़ा थोड़ा करके तो आराम से ये भी क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। उसी फार्मूले पर, उसी लॉजिक पर, उसी कंसेप्ट का यूज़ करके सॉल्व करेंगे। देखिए कैसे, इसको डियर स्टूडेंट्स हम लोग क्या करेंगे, integration of one upon root over इसको एक्स स्क्वायर और माइनस इसको रूट टू का स्क्वायर हम लोग लिख सकते हैं। अब one upon root x square minus a square हो गया, इसका समाकलन क्या होगा, log mod of x plus under root x square minus a square, देख रहे हैं ना, और प्लस में सी, सिंप्लीफाई कर दोगे मिल जाएगा log mod of x plus under root x square minus two plus में सी। केवल हमने क्या किया, इसको उस फॉर्म में चेंज कर दिया जिस फॉर्म का हमें फार्मूला पता था। किस फॉर्म में चेंज किया, आपको पता है कि चूंकि अभी अभी हम लोगों ने डेरिवेशन किया है, one upon under root x square minus a square जो होता है वो इक्वल होता है log mod of x plus under root under root. बच्चों अभी मैंने जो ये वाला क्वेश्चन सॉल्व किया था, इसका जो आंसर लिखा था, शायद हमने इसका आंसर गलत लिखा था, क्योंकि यहाँ पर वन अपान टू ए भी होना चाहिए, है ना, वन अपान टू ए भी होना चाहिए। तो इसके सामने, इसके सामने जो हमने लिखा था तो उसमें वन अपान टू ए शायद नहीं लिखे थे, तो वन अपान टू इंटू टू आप लोग कर लेंगे ना, वन अपान टू ए सामने लगे। बात समझ रहे हैं ना हमारी आप लोग, क्योंकि जो फार्मूला होता है, कौन सा फार्मूला, कौन सा, वो जो फार्मूला होता है x square minus a square वाला, उसमें वन अपान टू ए लगता है ना सामने, log mod of x minus a upon में x plus a plus c, तो वो हमने वन अपान टू ए सामने नहीं लगाया था, आप लोग उसको कर लेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया हमारा, देखिए आसानी से, कितनी आसानी से सॉल्व हो गया ना, ठीक है। ये x plus under root x square minus a square plus c ये फार्मूला होता है, इस फार्मूले पर हमने ला करके वैल्यू पुट कर दी और ये हमारा सिंप्लीफाई हो गया। ऐसे ही इसको जब आपको करना होगा तो integration of one upon root over x square plus इसको हमें लिखना होगा रूट थ्री का स्क्वायर डी एक्स, है ना, और आराम से इसका हो जाएगा आपका log mod of x plus under root x square plus में थ्री प्लस में सी, बस यही आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर भी क्या हो रहा है, डायरेक्ट फार्मूला हमारा अप्लाई हो रहा है। कौन सा फार्मूला अप्लाई हो रहा है, अभी जो हम लोगों ने डिराइव किया one upon under root x square plus a square d x का इक्वल होता है log mod of x plus under root x square plus a square plus c के। I hope आपको समझ में आया होगा थोड़ा थोड़ा। डियर स्टूडेंट्स, इस चैप्टर में ना, जो चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं, इस चैप्टर में आपको कई सारे टाइप के क्वेश्चन सीखने के लिए मिलेंगे। उसके बाद फिर आप लोग अपरिमेय फलनों का समाकलन करना सीखेंगे, उसके बाद तब आप लोग निश्चित फलनों का समाकलन करना सीखेंगे, तब जाकर के कहीं पर आपका ये सिलेबस समाकलन खत्म होगा। समाकलन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मुझे कहीं ना कहीं यह एहसास हो रहा है कई सारे बच्चे हमारे ऐसे हैं जो इससे बोर हो रहे हैं, उनको बोरिंग सा महसूस हो रहा है, बट आपको ये चीज़ नहीं करनी है, आपको इस चीज़ से बच के रहना है। समाकलन पे अच्छे से पकड़ बनानी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छे से खूब बढ़िया से इंटीग्रेशन को तैयार कर लीजिए, सारे फार्मूले लर्न कर लीजिए, तो आने वाले समय में साथ ही साथ आपके सिलेबस में जो इसका यूज है, जो क्वेश्चंस आप लोगों को सॉल्व करने के लिए मिलेंगे, उसमें आपको कहीं किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में जो भी मैंने आपको फार्मूलों का डेरिवेशन कराया है, साथ ही साथ जो क्वेश्चंस आपको थोड़ा सा हमने सिखाया है, I hope वो आपको समझ में ज़रूर से ज़रूर आया है। अगर आपको लेक्चर अच्छे से समझ में आ गया है, कहीं किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है, तो कमेंट सेक्शन में जैसे आप लोग प्यार और सपोर्ट दिखाते हैं दिखाते रहिएगा, और लेक्चर पसंद आया होगा तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो ठीक है डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए शानदार रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते ज़रूर रहिए। All the best.